Hello everyone, welcome back to my YouTube channel CG vlogger Shalini. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक ही होंगे। सो गाइस, हम सबके घरों में एक्स्ट्रा सिलेंडर होता ही है और कभी-कभी हमें अच्छा सिलेंडर रिसीव हो जाता है, कभी-कभी हमें पेंट उखड़ा हुआ सिलेंडर रिसीव होता है जो कि देखने में अच्छा नहीं लगता और हम घर के किसी कोने में उसे छुपा कर रख देते हैं। सो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ कि सिलेंडर को हम डेकोर करके कैसे रख सकते हैं। तो सबसे पहले मैं इसका रंग रूप बदल दूंगी। सो हम इसे पेंट तो कर नहीं सकते because ये हर महीने चेंज होते रहता है। सो ये जगह है मेरे मेन डोर के जस्ट सामने वाली और ये हमेशा खाली रहती है। यहाँ पर सिर्फ एक मैं एक्स्ट्रा सिलेंडर रखती हूँ। कभी-कभी जो ख़राब सा सिलेंडर रिसीव होता है तो अच्छा नहीं लगता है। तो इस जगह को आज हम डेकोर करेंगे। तो सबसे पहले हम सिलेंडर को सेट कर देंगे। तो यहाँ पर मैंने सिलेंडर को सेट कर दिया है। Then इसके बाद इसे मैं वेस्ट कपड़े से कवर कर दूंगी। आपके पास जो भी वेस्ट कपड़ा हो आप उससे इसे कवर कर सकते हैं, या फिर अगर आपके पास सिलेंडर का कवर है तो आप उससे भी इसे कवर करके रख सकते हैं। सो गाइस, मेरे पास सिलेंडर कवर अवेलेबल है तो मैं इसे कवर कर दूंगी। सो आप देख पा रहे हैं ये सिलेंडर कवर है और इसे मैंने लोकल मार्केट से परचेस किया है because ये काफ़ी रिजनेबल प्राइस में मिल जाता है। और मैंने इसे वाइट कलर में परचेस किया है। आपको जो भी कलर इसमें चाहिए आप उस कलर का परचेस कर सकते हैं, या फिर आप घर पर भी इसे बना सकते हैं। ये बहुत ही आसानी से बन जाता है। सो, मैंने सिलेंडर को कवर कर दिया है। आप देख पा रहे हैं काफ़ी अच्छा लग रहा है। बिल्कुल पता नहीं चल रहा है कि सिलेंडर ख़राब हमें रिसीव हुआ है या नया रिसीव हुआ है। बहुत ही अच्छा लग रहा है। तो इस तरह से आप भी सिलेंडर को कवर करके रख सकते हैं। Then इसके बाद अब मैं यहाँ पर एक प्लाईवुड ले लूँगी। मेरे पास प्लाईवुड अवेलेबल है। आपके पास अगर राउंड शेप में कोई ट्रे अवेलेबल है या प्लाईवुड अवेलेबल है तो आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं। सो, इसके बाद मैं यहाँ पर रनर यूज़ कर रही हूँ। ये मेरे पास वेस्ट था तो इसे मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ। आपके पास जो भी वेस्ट कपड़ा होगा या फिर रनर होगा आप उसका भी यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। Then इसके बाद यहाँ पर मैंने एक प्लास्टिक का बाउल ले लिया है। इसमें मैंने पानी भर के रखा हुआ है और अब मैं यहाँ पर कुछ फ्लावर ऐड कर दूँगी। आपके पास जो भी फ्लावर है आप उसे यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। फ्लावर ऐड करते समय हमें यह ध्यान रखना है कि फ्लावर से अच्छी फ्रेगरेंस आनी चाहिए ताकि यहाँ पर जो भी यहाँ से होकर गुजरे तो वो अट्रैक्ट हो जाए। Then इसके बाद यहाँ पर मैंने एक फ्लावर पॉट ले लिया है और फ्लावर पॉट का और बाउल का कलर मैच हो रहा है, इसलिए मैंने इस पॉट का यूज किया है। यहाँ पर मैंने आर्टिफिशियल फ्लावर लगा लिए हैं और इनका भी कलर काफ़ी अच्छा लग रहा है। मैं यहाँ पर लाइट कलर का लुक क्रिएट कर रही हूँ। Then इसके बाद यहाँ पर मैंने एक गिफ्ट रख दिया है और यहाँ पर मैं कुछ कलर वाले स्टोन रख रही हूँ ताकि ये लुक काफ़ी अच्छा लगे। और अब मैं यहाँ पर दो छोटे-छोटे फ्लावर पॉट रख रही हूँ और यहाँ पर मैं अब आर्टिफिशियल फ्लावर ऐड कर दूँगी। सो गाइस, आप देख पा रहे हैं काफ़ी अच्छा लग रहा है। Then इसके बाद यहाँ पर मैं एक सॉफ्ट टॉय का यूज करूँगी। यहाँ पर मैं दो डक ले रही हूँ और इस फ्लावर के बीच में मैं उसे सेट कर दूँगी। सो गाइस आप देख पा रहे हैं काफ़ी अच्छा लुक क्रिएट हो रहा है और बहुत ही अच्छा लग रहा है और काफ़ी अट्रैक्टिव लग रहा है। तो इससे हमारे घर की निगेटिविटी दूर होती है और पॉजिटिविटी आती है। तो आप कभी भी आपके घर में अगर कोई फ्लावर्स है तो आप उसे इस तरह से डेकोर कर सकते हैं। देन इसके बाद ये मैं सेकेंड डेकोर कर रही हूँ। तो यहाँ पर मैंने एक ग्लास का पॉट ले लिया है और उसमें मैंने कुछ फेरी लाइट ऐड कर दिए हैं। ये बैटरी ऑपरेटेड फेरी लाइट है। देन इसके बाद यहाँ पर मैंने एक ये गिफ्ट है, ये मेरे बर्थडे पे मुझे मिला था और ये मेरे हस्बैंड ने मुझे दिया था, तो इसे मैं यहाँ पर रख दूँगी। देन इसके बाद यहाँ पर ये मैं कैंडल लाइट होल्डर है, इसे मैंने घर पर ही बनाया है, ये मैं डीआईवाई करके बनाया है। अगर आपको ये अच्छा लगता है तो आप मुझे कमेंट में बताइएगा, मैं इसका वीडियो भी आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करूँगी। तो ये मैंने एक केचप की बॉटल ले ली थी, इसके अंदर मैंने कुछ पत्तों को इसमें ऐड कर दिया है, पत्तों को यहाँ पर डाल दिया है, तो काफ़ी अच्छा लग रहा है ग्रीनी ग्रीनी सा। देन इसके बाद यहाँ पर मैंने दो कैंडल होल्डर रख दिए हैं, ये मैंने अमेज़न से परचेस किए थे और यहाँ पर मैं कैंडल नहीं जला सकती बिकॉज़ ये सिलेंडर है इसलिए। देन इसके बाद यहाँ पर मैं दो ग्लास के कैंडल लाइट ले लिए हैं और यहाँ पर मैंने कुछ कलरफुल स्टोन ऐड कर दिए हैं। देन इसके बाद यहाँ पर मैंने फेरी लाइट को ऑन कर दिया था। तो गाइस आप देख पा रहे हैं मैंने सारी लाइट को बंद करके रखा हुआ है। अब मैं फेरी लाइट को ऑन कर दूंगी। तो गाइस आप देख पा रहे हैं नाइट में भी काफ़ी अच्छा लुक आता है, काफ़ी अच्छा लग रहा है। तो इस तरह से आप घर के किसी कॉर्नर को डेकोर कर सकते हैं। हमें यह ध्यान रखना है कि हमें यहाँ पर कैंडल्स को जलाना नहीं है, यहाँ पर हमें बैटरी ऑपरेटेड कैंडल्स का यूज करना है। सो गाइस Decoration के लिए ज़रूरी नहीं है कि हम शॉपिंग करें, हम घर में ही रखी हुई चीज़ों से घर के किसी भी कॉर्नर को इनोवेटिव होकर डेकोर कर सकते हैं। देन इसके बाद यहाँ पर मैं थर्ड लुक क्रिएट कर रही हूँ। यहाँ पर मैंने फ्लावर पॉट रख दिया है। देन इसके बाद कॉर्नर पे मैंने कुछ बुक्स रख रही हूँ। मैं, मुझे बुक्स पढ़ना काफ़ी अच्छा लगता है तो मैं यहाँ पर दो बुक्स रख रही हूँ। देन इसके बाद मैंने जब ये मोबाइल परचेज़ किया था उसका बॉक्स मेरे पास रखा हुआ था, तो उसका यूज मैं यहाँ पर करूँगी। देन इसके बाद यहाँ पर मैं एक ग्लास का जार ले लूँगी और उसमें मैंने कुछ कलरफुल स्टोन रख दिए हैं। साइड में मैं यहाँ पर एक ग्लास रख लूँगी ताकि यहाँ पर मैं पानी भर कर रख सकूँ। देन इसके बाद यहाँ पर मैं कुछ फेरी लाइट्स को स्टोन के ऊपर ऐड कर दूँगी और उसका जो बैटरी सिस्टम है उसे मैं जस्ट पीछे प्रेस करके रख दूँगी। देन इसके बाद मैं यहाँ पर एक गिफ्ट है उसे मैं यहाँ पर रख दूँगी। तो गाइस आप देख पा रहे हैं काफ़ी अच्छा लग रहा है यहाँ पर।
देन इसके बाद एक बुक मैं यहाँ पर सामने रख दूँगी। जो बुक हमें पहले पढ़नी है उसे मैं यहाँ पर सामने रख दूँगी ताकि ग्लास के जार जो है उसे हमें बार बार हटाना ना पड़े। देन इसके बाद यहाँ पर मैंने कोस्टर को रख दिया है ताकि हम यहाँ पर बैठकर पानी या चाय पी सकते हैं और साथ में बुक भी पढ़ सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने ये कप रख दिया है और ये कप मेरे बर्थडे पे मुझे गिफ्ट में मिला था। साइड में मैं यहाँ पर एक प्लास्टिक का बाउल रख दूँगी। यहाँ पर मैं उन्हीं फ्लावर्स का यूज़ कर रही हूँ, सिर्फ मैंने यहाँ पर बाउल चेंज किया है। देन इसके बाद यहाँ पर मैं आर्टिफिशियल प्लांट को रख दूँगी। सो गाइस आप देख पा रहे हैं आर्टिफिशियल प्लांट भी काफ़ी अच्छे लग रहे हैं। और अब मैं यहाँ पर सॉफ्ट टॉय का यूज कर लूँगी। तो यहाँ पर मैं एक ही सॉफ्ट टॉय का यूज कर रही हूँ बिकॉज यहाँ पर मैंने छोटा बाउल रखा हुआ है। सो गाइस आप देख पा रहे हैं काफ़ी अच्छा लग रहा है। तो इस तरह से आप कोस्टर को यूज कर सकते हैं। सो गाइस आप देख पा रहे हैं कलर कॉम्बिनेशन काफ़ी अच्छा लग रहा है। सो, अभी यही लुक मैंने रखा हुआ है क्योंकि मुझे बुक्स पढ़ना अच्छा लगता है। तो इस तरह से अभी मैं यहाँ पर बैठकर बुक्स पढ़ सकती हूँ। सो गाइज़ मैंने अभी फेरी लाइट ऑन कर दिया है तो आप देख पा रहे हैं काफ़ी अच्छा लग रहा है। सो, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि मेरे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँच पाए। और अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो उसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। देन इसके बाद यहाँ पर मैं एक चेयर लगा लूँगी ताकि वहाँ पर मैं आराम से बैठकर बुक्स पढ़ सकूँ या फिर चाय पी सकूँ। तो यहाँ पर मैंने एक चेयर लगा ली है और उसमें मैंने कुछ पिलोज़ को डाल दिया है ताकि यहाँ पर बैठने में आसानी हो जाए। सो गाइस आप देख पा रहे हैं यह कॉर्नर काफ़ी अट्रैक्टिव लग रहा है, काफ़ी अच्छा लग रहा है। सो आप भी इस तरह से अपने घर में किसी भी कॉर्नर को डेकोर कर सकते हैं। सो आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपको यह डेकोर आइडियाज़ कैसे लगे। सो गाइस आप देख पा रहे हैं ये फर्स्ट लुक था, इसे मैंने डेकोर करके रखा हुआ था। देन इसके बाद यहाँ पर ये सेकंड लुक है और ये थर्ड लुक है जो कि अभी कंटिन्यू है और मैं बीच-बीच में चेंज करते रहती हूँ।